वेलकम फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं power series को, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इस टॉपिक से आप हमेशा एग्जाम में क्वेश्चंस देखते हैं। तो चलिए पहले, अ, इसकी डेफिनेशन समझते हैं और फिर आगे वाले कंसेप्ट कवर करेंगे। तो पहले हम पढ़ने वाले power series. तो सीरीज का क्या मतलब है? सीरीज मतलब इनफाइनाइट सम। जैसा कि आप यहाँ देख पा रहे हैं, सम जो है वो एन कहाँ से कहाँ वेरी कर रहा है, ज़ीरो से इन्फिनिटी, और कुछ इनफाइनाइट टर्म्स को ऐड किया जा रहा है। फर्स्ट टर्म ए नॉट है, second term A one Z minus Z naught plus A two Z minus Z naught square, और इस तरीके से आप इन्फिनिटी तक आपको इन सारी टर्म्स को ऐड करना है। ठीक है, इसको बोला जाता है सीरीज। सीरीज मतलब infinite sum of some terms. यहाँ पर ये टर्म्स दी गई है और एन कहाँ से कहाँ जा रहा है, ज़ीरो से इन्फिनिटी। अब यहाँ पे हम power series, पावर और वर्ड यहाँ ऐड कर रहे हैं। तो power series का क्या मतलब है, इनफाइनाइट सम तो रहेगा ही, लेकिन उसमें जो पावर होगी, वेरिएबल की पावर होगी, वो क्या होगी, इंक्रीजिंग होगी। यहाँ पर अगर आप पावर देखें तो फर्स्ट टर्म में पावर, फर्स्ट टर्म में जेड मिसिंग है मतलब पावर ज़ीरो है, सेकेंड टर्म में पावर वन, टू, थ्री, और जो ये एन है ये बढ़ता जा रहा है। ठीक है, तो इसलिए इस टाइप की सीरीज को क्या कहा जाता है, power series. Power series में आप जैसे ही देखेंगे तो वेरिएबल की पावर इंक्रीजिंग ऑर्डर में दी होगी। ठीक है, तो ये हो गई power series. इस टॉपिक में हम कवर करने वाले हैं Complex power series. ठीक है, जो कॉम्प्लेक्स एनालिसिस का टॉपिक है। तो यहाँ पर क्या होगा, Complex power series में ये रहेगा कि ए एन जो है वो कोई भी सीक्वेंस मैंने कंसीडर की है कॉम्प्लेक्स नंबर की, तो यहाँ पर मैंने लिख दिया let A N be a sequence of complex numbers, then the corresponding complex power series. तो इस ए एन के corresponding complex power series centred at Z naught, उसको इस तरीके से डिफाइन करते हैं। तो power series को डिफाइन करने के लिए आपको क्या चाहिए, फर्स्ट एक आपको सीक्वेंस को कंसीडर करना पड़ेगा और आपको एक फिक्स कांस्टेंट चाहिए। एक कॉम्प्लेक्स नंबर लेंगे, यहाँ पर मैं जेड नॉट इसे कह रही हूँ, और इस तरीके से आपको लिखना है summation A N Z minus Z naught to the power N. अब यहाँ पर देखिए जेड नॉट क्या है, इस पूरी सीरीज का सेंटर, इसको कहा जाता है centre of this series, A N R coefficient of this series, और Z is a complex variable. A N को क्या कहेंगे, कोफिशिएंट, जेड नॉट को सेंटर, और जेड क्या है, कॉम्प्लेक्स वेरिएबल। अगर आप रियल में पढ़ रहे हैं, अगर रियल फील्ड तक इसको रिस्ट्रिक्ट करना है तो बस आपको इतना ध्यान रखना है कि ए एन जो सीक्वेंस ली है वो रियल फील्ड से लेंगे, वेरिएबल रियल नंबर से बिलोंग करेगा, और जेड नॉट भी कोई फिक्स्ड रियल कांस्टेंट होगा। हम यहाँ पर कॉम्प्लेक्स फील्ड से ले रहे हैं तो ये सब के सब कहाँ से ले लेंगे, वेरिएबल्स और जो कांस्टेंट है वो सारे के सारे कहाँ आ जाएंगे, कॉम्प्लेक्स फील्ड में आ जाएंगे। ठीक है, अब देखिए मेन प्रॉब्लम क्या रहती है सीरीज के साथ कि इस यहाँ पर चूंकि इनफाइनाइट टर्म्स दी हुई है, इनको ऐड करना है, तो क्या ये टर्म जो है इनको ऐड करने के बाद कोई सम एग्जिस्ट करेगा या नहीं? तो यही मेन प्रॉब्लम है कि इसका नेचर फाइंड आउट करना, इस सीरीज का नेचर फाइंड आउट करना कि इसका सम एग्जिस्ट कर रहा है या नहीं। अगर कोई फाइनाइट सम एग्जिस्ट करता है तो हम बोलते हैं Power Series कन्वर्जेंट है। अगर सम फाइनाइट नहीं होता तो हम बोलते हैं इट इज़ नॉन कन्वर्जेंट, या फिर हम उसके लिए दूसरा वर्ड यूज़ करते हैं डाइवर्जेंट। ठीक है, अब देखिए मैं आपको कुछ एग्जाम्पल लेके बताती हूँ। जैसे मैंने एक one plus one by two plus one by two square plus one by two cube, ये एक सीरीज ली। ठीक है, एक दूसरी सीरीज में ले रही हूँ one plus two plus three plus four, दोनों ही सीरीज है। ठीक है, यहाँ पर मैं Power Series नहीं, जनरल सीरीज लेके मैं आपको बता रही हूँ। ठीक है, ये भी सीरीज है। ये अगर सेकेंड सीरीज को आप देखिए तो इसमें क्या है, one plus two plus one में टू ऐड करेंगे three, three plus three six, six plus four ten, ten plus five fifteen, और इस तरीके से सम जो है वो बढ़ता जा रहा है। टर्म वाइज टर्म आप क्या कर रहे हैं, बड़ी टर्म्स को ऐड करते जा रहे हैं और सम जो है वो बढ़ता जाएगा। तो क्या यहाँ पर फाइनाइट सम एग्जिस्ट करेगा? तो वो नहीं लग रहा है। फाइनाइट तो ये हो ही नहीं सकता क्योंकि आप हर, अ, स्टेप पे आके आप एक बड़ी टर्म को ऐड करते जा रहे हैं, तो फाइनाइट सम इसका नहीं होगा। ये सम जो होगा वो कहाँ पे जाएगा, इन्फिनिटी को जाने वाला है। इसलिए इस टाइप की सीरीज को हम क्या कहेंगे, डाइवर्जेंट सीरीज। अगर यहाँ पे हम फर्स्ट सीरीज को देखें तो यहाँ पर सम देखिए वन, फिर वन बाई टू ऐड कर रहे हैं, फिर इससे भी छोटा number one by two square plus one by two cube. आपने अगर पढ़ा हो तो ये इनफाइनाइट जीपी है, ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन पढ़ी हो तो ये तो क्या है, इनफाइनाइट जीपी, जहाँ पे फर्स्ट टर्म क्या है वन, कॉमन रेशियो कितना है वन बाई टू, तो इनफाइनाइट जीपी का हम सम लिखते हैं A upon one minus R. तो यहाँ पर सम हो जाएगा A upon one minus one by two, that means one upon one by two, that is two. तो इस, इस पूरे यहाँ पर भी हम इनफाइनाइट टर्म्स को जोड़ रहे हैं, लेकिन सम कितना निकल के आ रहा है, एक फाइनाइट नंबर। ठीक है, और लेकिन यहाँ पर हम इनफाइनाइट नंबर को जब जोड़ रहे थे तो सम कितना आ रहा था, इन्फिनिटी। तो Power Series का जो नेचर है, किसी भी सीरीज का नेचर जो है वो फाइंड आउट करना मेन प्रॉब्लम रहती है। ठीक है, तो उसके लिए हमको देखना पड़ेगा। चलिए आगे मैं एक और कंसेप्ट आपको समझाती हूँ एग्जाम्पल की हेल्प से। मैं एक सीरीज ले लेती हूँ summation Z N, N from one to infinity. ठीक है, जो सीरीज है वो आप ज़ीरो से स्टार्ट कर सकते हैं, कुछ प्रॉब्लम है वन से टू से, it does not matter. Main problem क्या है, आपको इन्फिनिटी तक जाना है। ठीक है, वन टू कुछ फाइनाइट टर्म्स को छोड़ भी दे, अगर मैं इसको फाइव से भी शुरू कर दूं तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैंने पीछे की पांच टर्म्स को छोड़ा है, लेकिन मुझे, मैं कवर कितना कर रही हूँ, इन्फिनिटी टर्म्स कवर कर रही हूँ, यही मेन प्रॉब्लम है। ठीक है, यहाँ पे मैंने ले लिया है फ्रॉम वन, क्योंकि ज़ीरो लूँगी तो वो तो ज़ीरो ही देगा सम। ठीक है, तो वन से स्टार्ट करके इन्फिनिटी तक जाने वाली हूँ। ठीक है, अब उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर z की मैं अब इस सीरीज को अगर आप एक्सपेंड करें तो ये कुछ इस तरीके से है। जब आप एन वन लेंगे, ठीक है, अगर ज़ीरो से भी इसको स्टार्ट करते हैं, चलिए ज़ीरो से कर देते हैं, तो ये कितना आएगा, one plus z to the power one plus z square plus z cube, इस तरीके से ये सीरीज चलती जाएगी। क्या ये एक power series है? Yes, it is power series, क्योंकि ये किस में दी हुई है हमें, इंक्रीजिंग पावर ऑफ z में। What are the coefficients? Coefficient जो है वो यहाँ पर हम बोल सकते हैं वन लिखा हुआ है, तो हर टर्म का कोफिशिएंट कितना है, वन है। What is its centre? Centre कितना है, तो सेंटर होता है z माइनस जेड नॉट। तो देखिए यहाँ पर आप किसकी पावर में खोल रहे हैं, z की पावर में ही खोल रहे हैं, तो मैं ऐसे सोच सकती हूँ z माइनस ज़ीरो की पावर में आप एक्सपेंड कर रहे हैं, तो its centre is zero, coefficients are one and it is a power series, ठीक है। अब इसका नेचर फाइंड आउट करना है, तो देखिए पहले मैं रखती हूँ z equal to zero, z equal to zero जब रखेंगे power series में तो ये तो कितना आ जाएगा सम, यहाँ पे लिख देते हैं सम, वो कितना आएगा वन, तो वो फाइनाइट सम है, ठीक है। फिर मैं ले लेती हूँ z equal to one by three, तो फिर हम देखते हैं कि सम जो है वो कितना होगा, तो one plus one by three plus one by three square. जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये फिर से क्या है, इनफाइनाइट जीपी, ठीक है, with first term one with common ratio r, so a upon one minus r, और सम कितना हो जाएगा three by two, which is finite, ठीक है। तो z equal to one by three के लिए भी फाइनाइट है। इसकी बाद मैं रखती हूँ वन, जैसे ही आप वन रखेंगे तो सम कितना आएगा, one plus one plus one, कितना है ये सम, वन को आप इनफाइनाइट टाइम्स ऐड कर रहे हैं, कितना आएगा, इनफाइनाइट, ठीक है। इस केस में ये क्या हो गई, डाइवर्जेंट हो गई। अगर मैं वन से कोई भी बड़ा नंबर लूँगी, आप खुद सोचिए अगर वन से आप बड़ा नंबर लेंगे तो वन है यहाँ पर, वन से कोई बड़ा नंबर ऐड करेंगे उसकी पावर करते जाएँगे तो पावर जैसे ही z ग्रेटर देन वन लेंगे तो z to the power n greater than one आएगा। उससे क्या होगा, जब आप इन सबको ऐड करेंगे सारी टर्म्स को तो वो क्या होगा, sum of z n infinity हो जाएगा, समझ गए। लेकिन जब भी मैं z लेस देन वन ले रही हूँ तो z to the power n क्या आएगा, वन से छोटा नंबर है उसकी पावर करेंगे तो वो और छोटा होता जाएगा, और समेशन ऑफ जेड एन जो है वो क्या आ रहा है, फाइनाइट आ रहा है, ठीक है। जैसे हमने देखा वन बाई थ्री लिया, पीछे हमने वन बाई टू भी लिया था इससे पहले, ज़ीरो ले रहे हैं, ठीक है, और वन पे आके क्या प्रॉब्लम हो रही है, इन्फिनिटी आ रहा है, ठीक है, सम। इसका मतलब क्या होता है कि power series का जो नेचर है वो फिक्स नहीं रहता, वो z पे डिपेंड करता है। क्योंकि z एक वेरिएबल है तो z को आप कितना एज्यूम कर रहे हैं उस पर डिपेंड करता है। जैसे z ज़ीरो लिया तो कन्वर्जेंट है, z वन बाई थ्री ले रहे हैं तो कन्वर्जेंट नहीं है, सॉरी कन्वर्जेंट है, z इक्वल टू वन लिया तो डाइवर्जेंट, ठीक है। और फिर हमने जनरल हमने बता दिया कि जब z ग्रेटर देन वन ले रहे हैं तो डाइवर्जेंट आ रहा है, इक्वल टू वन पे divergent, and z less than one ले रहे हैं तो कन्वर्जेंट। तो एक तरीके से मैं बोलूँ कि हमारे पास एक कंडीशन निकल के आ गई, मैं ये बोल सकती हूँ कि summation z to the power n, n starts from zero to infinity, ये कन्वर्जेंट है for mod z less than one, क्योंकि हम Complex Number पढ़ रहे हैं तो Modulus में मैं बता दूंगी। Divergent for mod z greater than equal to one, ये हमने देख लिया, ठीक है, ये हमारा कंक्लूजन रहा। तो देखिए कन्वर्जेंट और डाइवर्जेंट की कंडीशन जो जब भी आप देंगे ना वो z की टर्म में देंगे, ठीक है। और यहाँ पर अगर आप देखें तो mod z greater than one, तो एक तरीके से mod z equal to one ये किसको बताता है, अगर इसको ज्योमेट्री क्या है इसकी, सर्कल, राइट, ये किसकी इक्वेशन है, सर्कल है, circle centred at zero with radius one, तो सेंटर हो गया zero and if it is one तो ये वन Radius का क्या है, सर्कल है। तो हम ये बोल रहे हैं कि ये सीरीज जो है ये कन्वर्जेंट है for mod z less than one. Mod z less than one कब रहेगा, इनसाइड this circle, या फिर मैं कहूँ कि इनसाइड द ओपन डिस्क, इस ओपन डिस्क के अंदर जो है वो ये सीरीज क्या रहेगी, कन्वर्जेंट। बाहर क्या है, डाइवर्जेंट है। ऑन द डिस्क अपन को नहीं पता, ठीक है। यहाँ पर क्या है, divergent, mod z equal to one लिया तब तो डाइवर्जेंट आ रही है, बाकी पॉइंट्स पे हमको निकाल के देखना पड़ेगा, ठीक है। लेकिन डेफिनेटली जब mod z greater than one है तो डाइवर्जेंट है, अंदर की तरफ क्या है, नेचर कन्वर्जेंट है, ठीक है। तो मैं ये बोल सकती हूँ कि यहाँ पर radius one, r equal to जब वन ले रहे हैं, radius वन के सर्कल के अंदर ये कन्वर्जेंट है, radius वन के सर्कल के बाहर ये क्या है, डाइवर्जेंट है। बाउंड्री पे हमने देखा नेचर फिक्स नहीं होता है, क्योंकि वन पे तो हमने देख लिया कि ये, अम, डाइवर्जेंट है और दूसरे पॉइंट्स पे हमको निकाल के देखना पड़ेगा। लेकिन इतना आप, अ, श्योर है कि inside it is convergent, outside it is, it is divergent. तो अगर आप देखें तो कंडीशन किस टर्म में निकल के आ रही है, एक सर्कुलर रीजन मिलेगा आपको हर बार, ठीक है। क्योंकि अगर जनरल Power Series को हम किस तरीके से देते हैं, summation a n z minus z naught to the power n, ठीक है। तो इसमें भी जब कंडीशन आप देंगे ना कि ये किस पॉइंट के लिए कन्वर्ज कर रही है, कहाँ पे ये डाइवर्ज कर रही है, तो आपकी कंडीशन निकल के आएगी z minus z naught less than, कि z की वो वैल्यू जो इसको सेटिस्फाई करती है, जैसे लेस देन are उस पर कन्वर्जेंट है, greater than equal to r पे डाइवर्जेंट है। तो और इसको अगर, इसको अगर आप बनाए, इसकी ज्योमेट्री क्या है, mod z minus z naught equal to r, तो ये तो किसको रिप्रेजेंट करता है, एक सर्कल को, ठीक है। तो यहाँ से हमको ये समझ में आता है कि आप जब भी, अ, Region of Convergence find out करेंगे ना, तो वो कुछ और नहीं, क्या निकल के आएगा, हर बार एक डिस्क निकल के आएगी, एक सर्कुलर रीजन निकल के आएगा। इस सर्कुलर रीजन के अंदर क्या है, कन्वर्जेंट है, इससे बाहर क्या है, डाइवर्जेंट है, ठीक है।
तो यहाँ पर आपने जैसे इस Geometric Series में क्या देखा, वन Radius निकल के आ रही है। वन से अगर मैं बड़ा नंबर लूँ तो क्या मैं, मतलब मेरा ये कहना है अभी कि क्या मैं इस, ये जो रीज़न है ये Region of Convergence है, Region of Convergence को मैं बढ़ा सकती हूँ? नहीं, क्योंकि हमने देख लिया पॉइंट वन पर हमको क्या मिल रहा है, डाइवर्जेंस मिल रही है, ठीक है। तो इस रीजन को बढ़ा नहीं सकते, तो वो मैक्सिमम वैल्यू, मैक्सिमम वैल्यू तक जाना है जहाँ तक आप जा सकते हैं, ठीक है, convergence के लिए। तो उस मैक्सिमम वैल्यू को हम क्या कहेंगे, Radius of Convergence। तो नेक्स्ट टॉपिक यही है, Radius of Convergence। ये ही टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में क्वेश्चन इसी, इसी से ही पूछेंगे। आपको एक Power Series दे के रखेंगे, उसका नेचर पूछ सकते हैं कि is it convergent और नॉट। सेकेंड चीज़ पूछ सकते हैं कि find its Radius of Convergence। तो चलिए पहले इसको समझ लेते हैं, फिर इसके फॉर्मूले डिस्कस करेंगे। तो Radius of Convergence क्या है? तो radius of the largest disc centred at Z naught in which power series converges. यही लिखा है मैंने कि वो लार्जेस्ट डिस्क, उस लार्जेस्ट डिस्क की radius और डिस्क कहाँ पर सेंटर्ड है, जेड नॉट पे, जहाँ पर Power Series कन्वर्ज करे। तो आप कैसे फाइंड आउट करेंगे, R equal to supremum of mod Z minus Z naught. ये क्या है, ये डिस्टेंस देगा जेड से जेड नॉट कि मैं कहाँ तक बढ़ सकता हूँ कि ये सीरीज क्या करे, कन्वर्ज करे। ये तो जनरल डेफिनेशन हुई, ठीक है। फिर यहाँ पर मैंने कुछ नोट में लिख दिया है कि if R is the Radius of Convergence, जैसा कि अभी हमने देखा कि इट विल कन्वर्ज, तो Power Series कन्वर्ज करेगी इनसाइड द सर्कल, ठीक है, it will diverge outside the circle, may converge for some values and diverge for other values on the boundary. देखिए जब भी आप Radius of Convergence निकाल रहे हैं, इनसाइड कन्वर्ज करेगी, आउटसाइड डाइवर्ज, बाउंड्री पे जो नेचर है वो फिक्स नहीं है, some time it may converge, some time it may diverge, ये हमेशा आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो बाउंड्री पे आप बिल्कुल भी श्योर नहीं है। अभी मैंने आपको एक एग्जाम्पल लिख देखा था हमने जहाँ पर z equal to one पे वो डाइवर्ज कर रही थी, वो बाउंड्री का पॉइंट था, ठीक है। कुछ और पॉइंट पे भी हम देखेंगे जहाँ पर बाउंड्री पे कन्वर्ज भी कर रही होगी, ठीक है। तो यहाँ पर बाउंड्री पे क्या रहेगा, नेचर फिक्स नहीं रहेगा। अब हम फॉर्मूले देखते हैं कि Radius of Convergence को फाइंड कैसे करना है। तो इसके लिए ये दो फॉर्मूले यूज़ करते हैं। फर्स्ट जो फार्मूला है it is from root test, और सेकेंड जो फार्मूला इसको रेशियो टेस्ट बोलते हैं। तो देखिए यहाँ पर क्या है, वन बाय आर, ये Radius of Convergence आप फाइंड आउट कर रहे हैं Power Series की। If you have power series summation a n z minus z naught to the power n, n from zero to infinity, तो इसके लिए Radius of Convergence का फॉर्मूला है, ठीक है। तो ये ए एन जो है ना, ये कोफिशिएंट है, तो वन बाय आर कितना मिलेगा, limit n tends to infinity mod a n to the power one by n. या तो फिर ये फॉर्मूला लगाइए, या फिर वन बाय आर कितना होगा, limit n tends to infinity a n plus one by a n.
या फिर आप बोल सकते हैं ये तो वन बाय are की टर्म में दिया है, इसको उल्टा कर दीजिए, R equal to limit n tends to infinity a n upon a n plus one. तो आपको ये दो फॉर्मूले याद रखने हैं, ये रूट टेस्ट और ये रेशियो टेस्ट। तो अब मेन प्रॉब्लम आती है कि ये टेस्ट कहाँ लगाना है, ये टेस्ट, चलो ये तो याद रखेंगे कि ये फॉर्मूला तो ध्यान है, लेकिन जैसे ही क्वेश्चन आता है तो हम पता कैसे करें कि रूट टेस्ट लगाना है या रेशियो टेस्ट लगाना है। तो वो भी बहुत ही ईजी है, हम देखते हैं। दो एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे कंसीडर किए। फर्स्ट एग्जाम्पल में मैंने लिया है summation n from one to infinity z to the power n divided by n to the power n. Second कुछ इस तरीके से सीरीज है n factorial n to the power n z to the power n. देखिए यहाँ पर मैंने एन इक्वल टू ज़ीरो को इंक्लूड नहीं किया है क्योंकि ज़ीरो जैसे ही रखेंगे तो यहाँ पे प्रॉब्लम होगी zero raise to the power zero. तो आपको वही वैल्यूज़ ऐड करनी है जहाँ पे आपकी सीरीज जो है वो वेल डिफाइंड है, जहाँ पे हर टर्म वेल डिफाइंड हो। जिस पॉइंट पर प्रॉब्लम हो रही है उसको हटाइए, बस सीरीज में ये ध्यान रखना है कि इनफाइनाइट टर्म्स होनी चाहिए। कुछ टर्म्स को आप हटा रहे वो मैटर नहीं करेगा, ठीक है। इसलिए मैंने यहाँ पर ज़ीरो को हटाया गया है। यहाँ पर ज़ीरो को अगेन सेम प्रॉब्लम, यहाँ पर भी n to the power n है तो हम ज़ीरो को इंक्लूड नहीं कर सकते, ठीक है। दोनों क्या दोनों Power Series है, तो Power Series है क्योंकि z to the power n variable के इंक्रीजिंग पावर में है, तो it is power series. What are the coefficient, तो इस फर्स्ट के केस में कोफिशिएंट कितने, a n one raise to the power n to the power n, one by n to the power n. What is its centre, centre कितना दिया हुआ है, ज़ीरो, क्योंकि z की पावर में है, जिसकी पावर में हो, z माइनस जेड नॉट की पावर में दिया हो तो z not centre होता है, तो here we have centre zero. यहाँ पर अगर ए एन को देखें, coefficients are n factorial divided by n to the power n, and what is center? Center is 0. यहाँ तक तो ठीक है। अब हमें ये देखना है, फाइंड करना है इसका radius of convergence. क्वेश्चन आपसे ये पूछा जाएगा find their radius of convergence. Radius of convergence को शॉर्ट में लिखते हैं R O C. R O C मतलब radius of convergence, ठीक है। तो पहले हम फर्स्ट की फाइंड आउट करते हैं। फर्स्ट में आपको क्या करना है, कोफिशिएंट को देखना है। कोफिशिएंट को यहाँ देखिए, अगर कोफिशिएंट पूरा का पूरा पावर में दिया हुआ है, जैसे यहाँ पर दिया हुआ है one upon n to the power n और कोई टर्म इंक्लूडेड नहीं है, जो भी इंक्लूड है उस पर पावर एन लगी हुई है, तो आप क्या करेंगे, रूट टेस्ट लगाएंगे। क्योंकि रूट टेस्ट में क्या करते हैं, कोफिशिएंट की पावर ले लेते हैं वन बाय एन, तो वो एन से एन कैंसिल होगा और बहुत ही ईजीली हम लिमिट उस पर अप्लाई कर पाएंगे। अगर पावर में नहीं दिया हुआ है तब जाके हम ये फॉर्मूला लगाएंगे, रेशियो टेस्ट, ठीक है। रूट टेस्ट, क्योंकि रूट टेस्ट को अगर आप देखें तो इसके फॉर्मूले में क्या है, limit n tends to infinity mod a n, इसका nth रूट ले रहे हैं ना, nth root of mod a n, इसलिए इसको बोला जाता है रूट टेस्ट। अब अप्लाई करिए, अब वैल्यूज रख लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन में ए एन दिया हुआ है one upon n to the power n raise to the power one by n, one by n जैसे ही करेंगे ये एन कैंसिल आउट हो जाएगा और आपके पास क्या आएगा, limit n tends to infinity one by n, mod से बाहर निकाल सकते हैं क्योंकि एन नेचुरल नंबर है, एन टेंड्स टू इन्फिनिटी पे जीरो, वन बाय are की वैल्यू कितनी आ गई, ज़ीरो। यहाँ से आर कितना आया? Are is infinity. तो आर इन्फिनिटी का क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि radius of convergence I infinity, मतलब इनफाइनाइट Radius के सर्कल में ये सीरीज कन्वर्ज करेगी। अब मुझे ये बताइए इनफाइनाइट Radius का सर्कल क्या है? अगर मैं बोलूँ वन Radius का सर्कल, टू, थ्री, इनफाइनाइट मतलब द होल कॉम्प्लेक्स प्लेन। इसका मतलब ये हुआ कि पूरे के पूरे कॉम्प्लेक्स प्लेन में ये सीरीज कन्वर्ज करने वाली है, ये कहीं भी डाइवर्ज नहीं करेगी, ठीक है। It will not diverge at single point, it will converge everywhere in the whole complex plane. इसका मतलब हुआ कि radius of convergence कितना आ रहा है, इन्फिनिटी आ रहा है। अब चलिए सेकेंड प्रॉब्लम को देखते हैं। यहाँ पे दिया हुआ है n factorial divided by n to the power n, ठीक है। तो सेकेंड क्वेश्चन में n factorial divided by n to the power n z to the power n, n from one to infinity. इसके लिए हमको radius of convergence find out करनी है, ठीक है। ए एन कितना है, तो n factorial divided by n to the power n, क्योंकि पूरा का पूरा पावर में नहीं है, डिनोमिनेटर तो पावर में है बट न्यूमरेटर पावर में नहीं है, तो रूट टेस्ट अप्लाई नहीं करेंगे। क्या टेस्ट अप्लाई करेंगे? Ratio test. रेशियो टेस्ट में आर को कितना दिया जाता है, limit n tends to infinity mod a n divided by a n plus one. तो चलिए मैं क्या करती हूँ, यहाँ पर वैल्यूज रख लेती हूँ। Limit n tends to infinity a n कितना है, n factorial divided by n to the power n, और ए एन प्लस वन कितना है, तो एन की जगह एन प्लस वन रखिए। तो यहाँ पर देखिए एन की जगह एन प्लस वन रखेंगे तो n plus one factorial divided by n plus one to the power n plus one, ठीक है। ये किस तरह का एक्सप्रेशन है, a divided by b divided by c divided by d. इसको ऊपर ले जाएंगे, ठीक है, तो और नेचुरल नंबर है तो मॉड से बाहर आ जाएंगे, n factorial n plus one to the power n plus one, यहाँ पे होगा n to the power n, n plus one factorial, ठीक है। एन फैक्टोरियल से कैंसिल आउट करिए इसको, तो नीचे बचेगा एन प्लस वन और ऊपर क्या रहेगा n plus one to the power n, और इसको अलग अलग कर रही हूँ, सेपरेट कर रही हूँ, n plus one to the power n plus one है ना, तो एन अलग और पावर वन अलग, और नीचे देखिए क्या है n to the power n, और एन फैक्टोरियल कैंसिल आउट हो गया तो एन प्लस वन बचा, इससे ये कैंसिल आउट और आपके पास क्या बच गया n plus one divided by n to the whole power n, ठीक है। अभी थोड़ा इसको सॉल्व करते हैं। आर क्या आ जाएगा, limit n tends to infinity, हमें क्या मिला n plus one divided by n to the power n. इसको सिंप्लीफाई करना, इसकी लिमिट निकाल दीजिए और फिर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। आर ओ सी आपके पास ईजिली आ जाएगी, ठीक है। One plus one by n to the power n, इसकी लिमिट कितनी है? इसकी लिमिट I think ई या वन बाई ई में आएगी, तो चलो इसको हम चेक करते हैं। इसको, इसकी अगर लिमिट फाइंड आउट करनी है तो देखो कैसे करेंगे। इस पूरे एक्सप्रेशन को मान लीजिए y, let y equals to one plus one by n raise to the power n. जब भी ऐसे पावर में आता है और लिमिट पूछी जाती है तो उसका एक ही तरीका है, लॉग ले लीजिए। उस एक्सप्रेशन को हमने पहले अलग से कुछ नोटेशन दे दिया, उसके बाद उसका दोनों तरफ लॉग ले लीजिए। तो लॉग जैसे ही लेंगे पावर आगे आ जाएगी n log one plus one by n. उससे क्या होगा कि वो पावर जो है यहाँ पर जैसे ही एन टेंड्स टू इन्फिनिटी रखेंगे तो वन प्लस ज़ीरो डिवाइडेड और पावर इन्फिनिटी, तो one to the power infinity आ रही है, तो ये पावर प्रॉब्लम कर रही है। इस पावर को हटाने के लिए हम लॉग दोनों तरफ अप्लाई कर ले करते हैं तो पावर जो है वो आगे आ जाएगी। अब आ गई मल्टीप्लिकेशन में, ठीक है, तो अब प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। देखिए लॉग वन प्लस एक्स, इसकी सीरीज खोलनी है तो सीरीज कैसे होती है, log one plus x, x minus x square by two, तो एक्स क्या है one by n minus x square by two, तो one by two x square that is one by n square, फिर प्लस ऑल्टरनेट टर्म्स आएंगी, ठीक है, ऑल्टरनेट साइन रहेंगे, plus minus then plus. Third term रहती है one by three x cube, तो वन बाई एन क्यूब, और इस तरीके से higher power of one by n आ जाएगी, ठीक है, क्योंकि एन नीचे है तो हमें प्रॉब्लम नहीं होगी डिनोमिनेटर में, तो एन से कैंसिल आउट करिए तो first term will be one, second term जो है two n, then one by three n square, और इस तरीके से टर्म्स चलती जाएगी, लेकिन हर टर्म में एन जो है वो नीचे रहेगा। आपको अप्लाई क्या करना है, limit n tends to infinity, ठीक है, तो इस पे limit n tends to apply करेंगे, limit n tends to infinity log y, यहाँ पर जब limit n tends to infinity करेंगे तो सेकेंड और सेकेंड ऑनवर्ड्स टर्म सारी क्या होंगी, जीरो हो जाएगी। एन नीचे infinity, one by infinity is zero, answer कितना आएगा वन। तो लॉग वाई की लिमिट आ गई वन, पर हमको तो वाई की निकालनी है, तो वाई की लिमिट क्या हो जाएगी, e raise to the power one. तो यहाँ से क्या आ गया, इसकी वैल्यू कितनी आ गई ई। इसका मतलब radius of convergence कितना हो गया, आर इक्वल टू ई, ठीक है। सेकेंड क्वेश्चन के लिए r equal to E, r equal to E मतलब ई Radius, ई होता है टू पॉइंट सेवन एट, ठीक है। तो कुछ ये जो सर्कल रहेगा इस जिसकी Radius कितनी है ई, ई Radius सर्कल, इस डिस्क के अंदर जो है वो सीरीज कन्वर्ज करेगी। Outside it is divergent, on boundary the nature is not fixed, sometime converge sometime may not, but R O C कितना आ गया, ई आ गया, ठीक है। यहाँ पर फाइनाइट है, मतलब इसके बाहर हर जगह ये कन्वर्ज नहीं कर रही, लेकिन इससे पहले क्वेश्चन में जो देखा था उसके लिए क्या था, आ, हर जगह ये, अ, कन्वर्जेंट थी। तो इसके लिए आर ओ सी हमने कितना निकाला, इन्फिनिटी फर्स्ट के लिए, और सेकेंड के लिए हमारे पास आर ओ सी आ गया ई, ठीक है। तो इस तरीके से आपको क्वेश्चन सॉल्व करने होते हैं। पहले आप कोफिशिएंट देख के पता लगाते हैं कि रूट टेस्ट लगाए या रेशियो टेस्ट, और फिर आप, अ।
इजीली रूट टेस्ट या रेशियो टेस्ट लगा के लिमिट अप्लाई करके radius of convergence find out कर सकते हैं। आने वाली वीडियो में इससे रिलेटेड मैं और एग्जांपल्स कंसीडर करने वाली हूँ, जो नेट में या फिर प्रीवियस गेट के पेपर्स में आए तो मैं उन एग्जाम्पल को कंसीडर करूँगी ताकि ये पूरा का पूरा कंसेप्ट क्लियर हो जाए। उसमें हम क्या करेंगे, यहाँ पर हमने सेंटर जो है वो ज़ीरो फिक्स किया है। जो मैं आगे वीडियोस लेने वाली हूँ उसमें मैं सेंटर जो है वो अदर देन ज़ीरो लूँगी, तो उससे आपका कंसेप्ट पूरी तरीके से क्लियर हो जाएगा। इस तरह के वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए और इसे लाइक करिए। Thank you.